A very good noon to each and every one of you. I am Richa Sharma. आप देख रहे हैं PARCHAM। दिन के 12 बज चुके हैं and it is time for our daily current affairs session. आज कौन सी तारीख है सभी को पता है, आज है ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जनवरी, क्योंकि आज हम मना रहे हैं रिपब्लिक डे। सुबह सुबह गणतंत्र दिवस की परेड और पूरा प्रोग्राम हो सकता है आप में से कई सारे बच्चों ने देखा होगा। So wishing you all a very happy Republic Day. Seventy fifth Republic Day हम सेलिब्रेट कर रहे हैं और उम्मीद करूंगी आप सभी से कि जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आइडियल्स हैं, प्रिंसिपल्स हैं, उनको निभाते हुए आप अभी भी और आगे भी जब गवर्नमेंट सर्विसेज में या किसी भी फील्ड में जाएंगे तो उनका निर्वहन करेंगे, that you will be following those principles so that we can stay united as a nation. चलिए ऑन this note, Hindu calendar के हिसाब से तिथि बदल चुकी है, महीना बदल चुका है, तो अब कौन सा महीना शुरू हो गया है? माघ शुरू हो चुका है, पौष खत्म हो गया है, कृष्ण पक्ष की हो गई है शुरुआत, यानी वापस से अब जो चांद है वो आपको घटता हुआ दिखेगा, राइट। तो आज है प्रथमा या प्रतिपदा भी जिसको कहा जाता है। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं हमारे Question of the Day से, जो मैंने कल जाते जाते आपसे पूछा था। सभी ने राइट आंसर दिया है, पर बहुत सारे बच्चे रोज नए जुड़ते हैं, तो आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट प्रैक्टिस का हो जाएगा। Which of the following documentaries has been nominated for best documentary feature at Oscars 2024? Oscars 2024 जो होने जा रहा है और उसके लिए नॉमिनेशंस चले गए हैं, उनमें इन चारों में से कौन सी बेस्ट डॉक्यूमेंट्री के लिए दी गई है, यानी उसका नाम दिया गया है, और इन चारों में से राइट ऑप्शन क्या है? आंसर मैंने लिखा हुआ ही है already, to kill a tiger. India से लिंक है इस डॉक्यूमेंट्री का, प्रोडक्शन इंडिया का नहीं है, लेकिन इंडिया के ऊपर ये बेस्ड है डॉक्यूमेंट्री और इसलिए हमें ध्यान रखना ज़रूरी हो जाता है, टू किल अ टाइगर। चलिए तो सबसे पहली खबर ले लेते हैं हमारे रिपब्लिक डे की। ऑल्दो काफ़ी न्यूज़ हम इसकी कल भी कवर करेंगे, because आज जब सारा प्रोसेशन हो जाएगा, सारी परेड्स वगैरह प्रोग्राम हो जाएगा, उसके बाद भी कुछ न्यूज़ हम डिस्कस करेंगे, लेकिन मोटी मोटी जो भी बातें हैं एक बार को देख लेते हैं। सो, कौन से नंबर का रिपब्लिक डे हम मना रहे हैं? सेवेंटी फिफ्थ मना रहे हैं। क्यों मना रहे हैं भाई सेवेंटी फिफ्थ? ऑब्वियसली बात है ना, 26 जनवरी 1950 से, क्योंकि हमने पहला रिपब्लिक डे ऑर्गेनाइज किया था या सेलिब्रेट करना शुरू किया था। ठीक है, अब इस बार की जो थीम है ट्विन थीम है। कितनी थीम है इस बार की? ट्विन, यानी दो थीम्स हैं। एक है विकसित भारत, विकसित भारत डेवलप्ड इंडिया या डेवलप्ड भारत, और दूसरा है भारत लोकतंत्र की मातृका। मातृका का मतलब मदर होता है, मदर ऑफ डेमोक्रेसी। सो ये दो थीम्स हैं जिनके साथ हम इस बार रिपब्लिक डे मना रहे हैं। चीफ गेस्ट कौन है? वो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं चीफ गेस्ट, एग्जामिनर के तो बहुत प्यारे हो जाते हैं, क्वेश्चन बना देते हैं वो। फ्रांस के, फ्रांस के प्रेसिडेंट है इमैनुअल मैक्रोन। कौन है? इमैनुअल मैक्रोन हैं फ्रांस के प्रेसिडेंट और हमारे चीफ गेस्ट रिपब्लिक डे पे इस बार रहे। और इस रिपब्लिक डे की ईव पे, यानी एक रात पहले या एक शाम पहले बोल दीजिए, जो प्रेसिडेंट होती हैं वो अनाउंस करती हैं या करते हैं गैलेंट्री अवार्ड। तो हमारी जो प्रेसिडेंट है मुर्मू जी, उन्होंने अप्रूव किए 277 gallantry awards for this 75th Republic Day. Gallantry awards यानी कि जो भी बहादुरी के लिए दिए जाते हैं ना, शौर्य के लिए दिए जाते हैं। सो 277 कितने गैलेंट्री अवार्ड्स अनाउंस किए, अप्रूव किए गए हैं? 277 किए गए हैं, नंबर ध्यान रखेंगे। चलिए जी, गैलेंट्री अवार्ड की बात की है और गैलेंट्री अवार्ड पढ़े नहीं तो गलत हो जाएगा। सो थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, स्टैटिक पोर्शन साथ में पढ़ते रहना जरूरी है ताकि आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर रहें, एग्जाम में स्टैटिक से भी क्वेश्चन आए तो आंसर कर सको, ठीक है। सो हाईएस्ट गैलेंट्री अवार्ड हमने देखा 277 गैलेंट्री अवार्ड्स अनाउंस हुए हैं, पर उनमें कोई भी बहुत उच्च श्रेणी मतलब हाईएस्ट कैटेगरी का नहीं गया है, बाकी सारे केसेस, बाकी सारी कैटेगरी से दिए गए हैं। लेकिन गैलेंट्री अवार्ड में सबसे टॉप कैटेगरीज किन्हें माना जाता है? तो अगर हम वॉर टाइम की बात करें, जंग छिड़ी हुई हो, तो उस केस में परमवीर चक्र सबसे हाईएस्ट गैलेंट्री अवार्ड माना जाता है। उसके बाद आता है महावीर चक्र, फिर वीर चक्र। अगर कोई जंग नहीं छिड़ी हुई लेकिन पीस टाइम में भी, यानी कोई युद्ध नहीं हो रखा है पर पीस टाइम में भी शौर्यता दिखाई गई है, पराक्रम दिखाया गया है, तो उसके लिए हाईएस्ट ऑनर कौन सा दिया जा सकता है? अशोक चक्र दिया जा सकता है। उससे नीचे आएगा कीर्ति चक्र, उससे नीचे शौर्य चक्र। और इन छह की छह कैटेगरीज में आपको कहा जाए कि बड़े से छोटे क्रम में लगाइए, हाईएस्ट टू लोएस्ट ऑर्डर में, तो परमवीर चक्र, अशोक चक्र, महावीर चक्र, कीर्ति चक्र, वीर चक्र, शौर्य चक्र, इस तरह से इनकी रैंकिंग रेटिंग हो जाती है। ऑल राइट, चलिए आगे बढ़ते हैं और ये भी देखते हैं कि इनकी शुरुआत कब की गई थी। तो परमवीर चक्र, महावीर चक्र और वीर चक्र जो गैलेंट्री वाले हैं, तो इनको 1950 जनवरी 26 1950 को ही इनको इंस्टीट्यूट या शुरू किया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। फिर 1952 में तीन और अवार्ड्स इंस्टीट्यूट किए गए, उस समय उनका नाम था अशोक चक्र क्लास वन, क्लास टू, क्लास थ्री। ठीक है, 1950 में 26 जनवरी 1950 को पहले तीन गैलेंट्री वाले अवार्ड आ जाते हैं, अनाउंस हो जाते हैं वॉर से रिलेटेड, ठीक है, जिसमें परमवीर चक्र, महावीर चक्र, वीर चक्र आ गया। ना दो साल बाद अप्रॉक्सीमेटली, क्योंकि फोर्थ जनवरी 1952 को अशोक चक्र की तीन क्लासेस आती हैं। इनका नाम चेंज करके कब प्रॉपर नेम जो अब आज हम जानते हैं अशोक चक्र, कीर्ति चक्र, शौर्य चक्र, ये नाम कब पड़े? ये नाम पड़े हैं जनवरी 67 में, 1967 को ये नाम दिए गए, ठीक है जी। और जो भी गैलेंट्री अवार्ड्स होते हैं वो साल में दो बार अनाउंस किए जाते हैं, एक रिपब्लिक डे वाले टाइम पे और एक इंडिपेंडेंस डे वाले टाइम पे, ठीक है। क्लैरिटी मिल गई सारे गैलेंट्री अवार्ड की। अब आ जाओ वापस से रिपब्लिक डे के ऊपर। सो पहली बार रिपब्लिक डे में नारी शक्ति को बहुत ज़्यादा जोर शोर से प्रदर्शित किया जा रहा है और उसके कौन-कौन से पॉइंटर्स हैं वो हम देख लेते हैं। तो विमेन, अ, बहुत बढ़ चढ़ के इस बार हिस्सा ले रही हैं, अ, in Republic Day parade and all other activities also. तो पहली बार 2024 रिपब्लिक डे में 100 women artist will be playing Indian musical instruments जब परेड होगी उसके दौरान, नंबर वन। दूसरी चीज मेडन पार्टिसिपेशन, मेडन यानी पहली बार, मेडन पार्टिसिपेशन All women tri service contingent, हमारी तीनों जो सर्विसेज हैं आर्मी, नेवी और एयरफोर्स, उनके कंटिंजेंट में ऑल विमेन वाला कंटिंजेंट भी पार्टिसिपेट करेगा परेड के अंदर। और परेड कहाँ होती है? कर्तव्य पथ पे होती है। उसके बाद जो ऊपर से फ्लाई अवे होते हैं ना, जो अलग अलग रंग वगैरह बिखेरे जाते हैं, मनोवर्स दिखाए जाते हैं ऑडियंसेस को, तो उसमें विमेन पायलट भी ऑडियंस को फ्लाई पास्ट करेंगी, दिखाएंगी और ऑब्वियसली नारी शक्ति का एक तरह से उदाहरण पेश होगा। एंड फाइनली जो CAPF है, CAPF अभी हमने एक दो दिन पहले ही देखा था कि सेवन CAPFs हैं इंडिया के अंदर, सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस। तो इसका जो कंटिंजेंट है इस बार परेड में वो भी ओनली विमेन से ही रिप्रेजेंट किया जा रहा है। सो, काफ़ी सारी जगह विमेन को रिप्रेजेंटेशन दिया जा रहा है। ठीक है जी, तो अभी तक के लिए इतनी ही बातें हम रिपब्लिक डे से रिलेटेड करेंगे, बाकी जो भी डिस्कशन होगा हम कल उसको पिकअप करेंगे। ठीक है, चलिए अब आ, अब तक काफ़ी सारे बच्चे लाइव में जुड़ चुके होंगे, सब मैं बता देती हूँ आपको PDF कहाँ मिलेगा। जो भी हम डेली पढ़ते हैं डेली सीए, उसका आपको PDF PARCHAM के टेलीग्राम चैनल पे मिल जाता है। टेलीग्राम चैनल PARCHAM Classes नेम से ही है। Uh, करीब ढाई लाख बच्चे उसमें जुड़े हुए हैं, तो देख करके ज्वाइन कीजिएगा बिकॉज बहुत सारे फ्रॉडुलेंट चैनल्स भी बने हुए हैं। आपको कोई भी इंपॉर्टेंट लिंक चाहिए होता है ना, तो जो वीडियो का टाइटल आपको नीचे दिख रहा है उस पर क्लिक कीजिए, मोर का ऑप्शन आएगा, क्लिक कीजिए, सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स दिए हुए होते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक भी वहाँ पे है, इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट का लिंक भी वहाँ पे है, ऐप का, वेबसाइट का, सबका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप एक्सेस कर सकते हो। इंग्लिश की PDF हाथों हाथ आपको मिल जाती है। सेशन आता है बारह बजे दिन में, तो बारह बजे ही आपको इंग्लिश PDF दे दी जाती है। थ्री पी एम तक आपको हिंदी PDF भी दे दी जाती है डेली सीए की। ठीक है, हिंदी की PDF सिर्फ डेली और मंथली केसेस में दी जाती है, बाकी में हिंदी PDF नहीं आती है। जिन बच्चों को वीकली और मंथली सीए मैगजीन चाहिए तो उनको कहाँ जाना पड़ेगा? Parcham classes dot in website पे जाना पड़ेगा। और जो बच्चे बार बार PDF से पढ़ते हैं, आई वुड हाईली रिकमेंड कि आप ये सीए सब्सक्रिप्शन की तरफ मूव कर जाइए। जो भी कुछ सीए हम प्लेटफॉर्म पे पढ़ते हैं, daily, weekly, monthly, six monthly, annual, whatever videos will come, उनके PDF आपको यहाँ मिल जाएंगे PARCHAM ऐप पे। मेजरली सब हिंदी में नहीं, अच्छा मेजरली सब इंग्लिश में होती हैं, सिर्फ दो PDF हैं जो मैंने आपको बताया, डेली सीए और मंथली, वही आपको हिंदी में मिलेगी। तो हिंदी वाले बच्चे please take note of it, बाकी इंग्लिश वाले बच्चों को तो सब मिल रहा है। अगर आपको बाकी सारे सब्जेक्ट की PDF भी चाहिए तो PDF BANK में मूव कर जाएगा, ये भी इसमें मिल जाता है। दोनों PARCHAM ऐप पे मिलते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए please contact the helpline number and email address या फिर PARCHAM ऐप चैट पे कॉन्टैक्ट कर लीजिए। पिछले पूरे साल की करंट अफेयर को तैयार करने का बेस्ट सोर्स है PARCHAM ईयर बुक, वो आपको ऐप और वेबसाइट दोनों पे मिल जाएगी। जनवरी से लेकर दिसंबर 2023 तक के current affair sorted up to date, category wise live index के साथ आप क्लिक करोगे और उस पेज पे पहुंच जाओगे। ये एक ई बुक है, ओके, तो ये भी आप एक्सेस कर सकते हो, सैंपल अवेलेबल है, देख करके ले लीजिएगा। अरे आज तो आपका रिपब्लिक डे डिस्काउंट चल रहा है, सो अगर किसी को कुछ भी बाय करना है, today is a very good day, you can take use of that discount. चलो आगे बढ़ते हैं।
तो अगली खबर जो आ रही है वो फ्रांस के प्रेसिडेंट इंडिया आई ही हैं, तो प्रधानमंत्री जी उनको कहीं घुमाएंगे भी और साथ में कुछ वार्ता यानी कुछ डिस्कशंस भी होंगे। तो उसी से रिलेटेड अगली न्यूज़ है कि PM Modi holds bilateral meeting with French president Emmanuel Macron. कहाँ पे? जयपुर, राजस्थान। राजस्थान घूमने आए हैं प्रधानमंत्री, आज के चले भी गए। सो प्राइम मिनिस्टर इंडिया के और प्रेसिडेंट फ्रांस के, इन्होंने जयपुर में अपनी बायलेटरल टॉक्स वगैरह की हैं और वहाँ पे पर्टिकुलरली कौन-कौन से साइट्स को घूमा है। सो, इन्होंने आमेर फोर्ट, जंतर मंतर और जयपुर सिटी को विजिट किया है। अब जहां ये जाएंगे वो सारी साइट्स इंपॉर्टेंट हो जाएंगी, तो हमें पढ़ना पड़ेगा जंतर मंतर के बारे में और, और आमेर फोर्ट के बारे में। तो आ जाओ जी पढ़ते हैं। सबसे पहले बात करेंगे Jantar Mantar. This is Jantar Mantar. So ये बेसिकली 19 एस्ट्रोलॉजिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं। ये आपको पत्थर से बने बने इंस्ट्रूमेंट्स दिख रहे हैं। सो, सबसे बड़ा सनडायल भी है जो पत्थर से बना हुआ है। सो, इस तरह के एस्ट्रोलॉजिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं जिनको जो सवाई जय सिंह टू या महाराजा बोलिए, सवाई मतलब किंग के लिए यूज़ किया जाता है। जय सिंह टू जिन्होंने जयपुर सिटी बनवाया, उन्होंने ही इसको भी, जंतर मंतर को भी बनवाया था। 1734 में ये बन करके रेडी हुआ और ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है जयपुर का जंतर मंतर। 2010 के अंदर यानी 2010 के अंदर इसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट घोषित कर दिया गया था। और यहाँ पे लार्जेस्ट स्टोन सन डायल भी है, यानी कि सूरज की जब परछाई पड़ती है तो आपको घड़ी यहीं पे परछाई से ही समझ में आ जाएगी कितने बज रहे हैं, राइट। अब हम आएंगे जंतर मंतर की तरफ, सॉरी आमेर फोर्ट की तरफ। तो आमेर का किला या आमेर फोर्ट जो है वो भी कहाँ है? जयपुर के अंदर है। पहली चीज तो ये पता होनी चाहिए। इसको राजा मान सिंह जी ने बनवाया था 1592 के अंदर, ओके। और ये भी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का हिस्सा है। एक्चुअली राजस्थान के छह फोर्ट हैं, छह किले जो कुल मिलाकर के एक साथ group hill forts of Rajasthan के तौर पे यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का हिस्सा बने 2013 में। उनमें एक आमेर भी था, ठीक है। तो आमेर का किला किसने बनवाया? राजा मान सिंह जी ने बनवाया और ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। चलिए तो अगली न्यूज़ भी हम पीएम जी के दौरे से रिलेटेड ही करेंगे। जयपुर भी घूम लिया उन्होंने, फिर वो पहुंचे बुलंदशहर उत्तर प्रदेश। बुलंदशहर उत्तर प्रदेश में उन्होंने काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स का अनाउंसमेंट किया है, इनॉग्रेशन किया है, फाउंडेशन स्टोन ले किया है। तो पीएम से रिलेटेड सारी न्यूज़ एक साथ कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे। So PM inaugurates and lays foundation stone for development projects worth how many crores? 19,100 crores in Bulandshahr Uttar Pradesh. Uttar Pradesh के बुलंदशहर में 19,100 करोड़ रुपए के डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स अनाउंस किए गए, इनॉग्रेट किए गए, उनका इनॉ-, अ, अ, क्या बोलते हैं, फाउंडेशन स्टोन, मील का, नींव का पत्थर रखा गया। ओके, सो काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स थे, रोड प्रोजेक्ट से रिलेटेड हैं, देन सीवरेज प्रोजेक्ट से रिलेटेड हैं, लेकिन जो हमको ध्यान से पढ़ना है this is related to your डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर DFC। क्या होता है डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर, पहले ये समझो। फ्रेट ट्रेन्स क्या होती हैं? मालगाड़ियां जिन्हें हम बोलते हैं, जो पैसेंजर्स नहीं ले जाती, सामान ले जाती हैं। डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर्स होते हैं ऐसे कॉरिडोर्स या ऐसे रास्ते जहां से सिर्फ ऐसे ट्रैक्स जहां से सिर्फ और सिर्फ मालगाड़ियां जाएंगी, ठीक है। So PM Modi dedicated 173 kilometre long double line electrified section, एक सौ सेवन, 173 किलोमीटर लॉन्ग है, डबल लाइन का इलेक्ट्रीफाइड सेक्शन है। कहाँ पे? न्यू खुर्जा और न्यू रेवाड़ी के बीच में ऑन डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर। तो देखिएगा, ये समझने के लिए एक बार मैप का सहारा लेते हैं, ठीक है। ये आपको एक रेड लाइन दिख रही होगी, यहाँ पे एक ब्लू लाइन दिख रही होगी। This is your eastern dedicated freight corridor. और ये अगर आप देख सकते हो लुधियाना से चालू होके, यानी पंजाब से चालू होकर के और वेस्ट बंगाल तक आ रहा है। ये हमारा ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर है, फंक्शनल है, राइट। दूसरा जो आपको ब्लू लाइन में दिख रहा है, this is our western dedicated freight corridor, जो अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, इस पे काम चल रहा है। इन दोनों को कनेक्ट करने वाला, अब अगर आप यहाँ ध्यान से देखो, ये खुर्जा लिखा हुआ दिख रहा है आपको, राइट, और ये रेवाड़ी लिखा हुआ दिख रहा है। खुर्जा यूपी के अंदर, रेवाड़ी हरियाणा के अंदर। इनको कनेक्ट करने के लिए, इनको कनेक्ट करने के लिए अब ये डेडिकेशन किया गया, यानी यहाँ पे अब काम चालू होगा। तो हमारा जो ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर है और वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर है, वो आपस में कनेक्ट हो जाएंगे इससे। तो बहुत इंपॉर्टेंट कनेक्टिंग लिंक होगा ये जो, अ, अनाउंस या डेडिकेट किया गया है। डेडिकेट, I am so sorry, हम कहाँ पहुंच गए, या सो जो कि, अ, दिया गया है टू द नेशन, यानी it has been given to the nation. 173 kilometre long है, डबल लाइन इलेक्ट्रीफाइड सेक्शन है। कहां से कहां? न्यू खुर्जा से new Rewari dedicated freight corridor पे। ये जो है ये काफी इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये क्रूशियल कनेक्टिविटी देगा वेस्टर्न और ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर्स को, जो हमने अभी मैप पे देखा, राइट। इसी में जो अब एक खास बात है और इंडिया में ही नहीं वर्ल्ड में पहली बार की गई है, वो हमको देखनी है। इसी पूरे सेक्शन के अंदर 1 kilometre long double line rail tunnel with high rise electrification भी दिया गया। 1 किलोमीटर का ऐसा एरिया है जहां पे डबल फ्रेट, अ, ले जाने के लिए भी प्रोविजन किया गया, यानी इतनी ऊंची वो, अ, जो टनल है वो बनाई गई है, डबल लाइन की है, इलेक्ट्रिफाइड है और डबल फ्रेट ले जाने के लिए उसको हाई राइज टनल बनाया गया है और ऐसा दुनिया में पहली बार यहाँ पे हमने किया है। तो डबल स्टैक के जो कंटेनर ट्रेन्स होंगे उनको भी इजीली यहाँ से ऑपरेट किया जा सकता है। गॉट इट? तो ये भी नेशन को डेडिकेट किया गया है, यानी it has been started. Okay, अगली जो न्यूज़ है वो आप, आपको कल से थोड़ी रिलेट करनी पड़ेगी। कल हमने पढ़ा था national voters day, twenty fifth of January को आता है नेशनल वोटर्स डे, राइट। और तब मैंने कहा था कि जो हमारी प्रेसिडेंट साहिबा हैं वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के फंक्शन में जाएंगी और वहां पे best electoral practices award announce करेंगी। तो बस वही अनाउंसमेंट हुआ है, उससे रिलेटेड आज हम न्यूज़ पढ़ेंगे।
सो, कल यानी कि ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी को फोर्टीन्थ राष्ट्रीय मतदाता दिवस या फोर्टीन नेशनल वोटर्स डे मनाया गया और उसी के उपलक्ष्य में अनाउंस किए गए बेस्ट इलेक्टोरल प्रैक्टिसेस अवार्ड 2023। ठीक है, कितने लोगों और ऑर्गेनाइजेशंस को कुल ये अवार्ड मिले? 16। टोटल कितने अवार्ड्स दिए गए? 16 अवार्ड्स दिए गए। उसमें से एक आपको ध्यान रखना है, सारे याद रखने की बिल्कुल जरूरत नहीं। किनको दिए जाते हैं बेस्ट इलेक्टोरल प्रैक्टिसेस अवार्ड? जिन्होंने कुछ भी किया हो, इंडिविजुअल्स ने या ऑर्गेनाइजेशंस ने या स्टेट की बॉडीज ने, इलेक्शंस को स्मूथली कंडक्ट करवाने के लिए, ताकि किसी भी तरह से अवरोध उत्पन्न नहीं हो, ज़्यादा से ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट करें, तो अवार्ड दिए जाते हैं। तो छत्तीसगढ़ को बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट का अवार्ड मिला है, राइट right? और छत्तीसगढ़ की तरफ से एक्चुअली इंसान को दिए जाते हैं, वहाँ की body chief electoral officer. So वहाँ के जो इलेक्टोरल ऑफिसर हैं, चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर छत्तीसगढ़ की रीना बाबा साहेब कांगले, इन्होंने रिसीव किया ये अवार्ड। तो छत्तीसगढ़ की तरफ से Reena Baba Saheb Kangle ji, she received the best performing state award. Got it? चलो अगली जो खबर है वो सुप्रीम COURT से आ रही है डायरेक्ट। सुप्रीम COURT में नए जस्टिस अपॉइंट हुए हैं। चीफ जस्टिस तो हमें पता है ना, सीजेआई कौन है हमारे? डीवाई चंद्रचूड़ जी हैं। ठीक है, टोटल कितने जज होते हैं सुप्रीम COURT के अंदर? सीजेआई को मिला के 34 हो सकते हैं। कितने हो सकते हैं? 34 हो सकते हैं। तो अभी 33 ही थे क्योंकि एक जज रिटायर हो गए थे दिसंबर के अंदर, तो अब वो थर्टी फोर्थ जज वापस अपॉइंट हो गए हैं। Justice Prasanna Bhalchandra Varale sworn in as जज ऑफ सुप्रीम COURT. थर्टी फोर्थ जज जो बने हैं वो कौन बने हैं? डॉक्टर न्यायमूर्ति या justice Prasanna Bhalchandra Varale. He has sworn in as the justice of Supreme Court of India, right. So justice Varale Supreme Court के जज बनने से पहले कहाँ के चीफ जस्टिस थे? किसी न किसी स्टेट हाई COURT के होंगे, तो कर्नाटका हाई COURT के ये चीफ जस्टिस थे और उससे पहले भी जज रह चुके हैं बॉम्बे हाई COURT के। तो पेरेंट हाई COURT इनकी अगर पूछी जाए तो वो बॉम्बे हाई COURT होगी, right. Maximum I told you thirty four जजेस हो, हो uh, सकते हैं और अभी मैक्सिमम स्ट्रेंथ पे सुप्रीम COURT वापस पहुंच गई है। कौन अपॉइंट करता है सुप्रीम COURT के जजेस को? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सी रिकमेंडेशन तो एक कॉलेजियम देता है जिसमें सीजेआई होते हैं और बाकी चार जजेस होते हैं सुप्रीम COURT के, वो रिकमेंड करते हैं कि सो एंड सो पर्सन को बना दीजिए जज, लेकिन फाइनल अपॉइंटमेंट किसके हाथ में है? प्रेसिडेंट के हाथ में होता है। So appointed by president under clause two of article 124 of Indian constitution, एक दो चार, 124, राइट। और कितनी एज तक ये सर्व कर सकते हैं? 65 पे रिटायरमेंट सुप्रीम COURT के जजेस का होता है एज पर दी कॉन्स्टिट्यूशन। अगली न्यूज की तरफ चलेंगे और बिल्कुल साउथ में आ जाओ, तमिलनाडु चलते हैं। और क्यों? क्योंकि पौष महीना कल खत्म हुआ ना, पौष की कल पूनम थी यानी कि फुल मून डे था, और उस दिन एक त्योहार मनाया जाता है तमिलनाडु के अंदर, and that is Thaipusam festival. कौन सा फेस्टिवल? थाईपुसम फेस्टिवल। ये साउथ इंडिया में कई जगह देखने को मिलता है, लेकिन मेनली तमिलनाडु के अंदर मनाया जाता है। वैसे श्रीलंका वगैरह में और जगह भी सेलिब्रेट किया जाता है। तो एक हिंदू तमिल फेस्टिवल है जिसमें victory of Hindu god Murugan, मुरुगन, जो हम नॉर्थ इंडिया में कार्तिकेय के नाम से जानते हैं ना, शिव और पार्वती जी के जो पुत्र थे कार्तिकेय, उन्हीं को साउथ में मुरुगन भगवान कहा जाता है। मुरुगन ओवर डेमन सुरपद्मन, सुरपद्मन के ऊपर मुरुगन जी की जीत हुई थी, तो बुराई पे अच्छाई की जीत, इसी को मनाने के लिए थाईपुसम सेलिब्रेट सेलिब्रेट किया जाता है। मेनली तमिलनाडु में, कौन से स्टेट में कभी पूछा जाए तो तमिलनाडु के अंदर सेलिब्रेट किया जाता है पौष पूर्णिमा पे, राइट। तो यहाँ पे इसको थाई थई या थई महीना कहा जाता है और उसमें पौष सितारा वगैरह कुछ दिखता है, ऐसे करके इसको थाईपुसम नाम दिया गया है। सो, इसमें मान्यता है कि जो पार्वती जी थी उन्होंने एक स्पीयर, ये जो भाले जैसा आपको ये स्पीयर दिख रहा है, ये दिया था कि जाओ अब उस राक्षस का वध करो मुरुगन या कार्तिकेय, और इसलिए इसको मनाया जाता है। तो थाईपुसम फेस्टिवल तमिलनाडु। आगे बढ़ेंगे, अब आ रहे हैं जीवन रक्षा पदक सीरीज ऑफ अवार्ड्स 2023। सो राष्ट्रीय पुरस्कार की कैटेगरी में आते हैं जीवन रक्षा पदक। कब दिए जाते हैं, क्यों दिए जाते हैं, तो सबसे पहले तो देखते हैं कब दिए गए। तो जीवन रक्षा पदक सीरीज ऑफ अवार्ड्स 2023 प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने अप्रूव किए 31 पर्सन्स के लिए, ईव पे ही, रिपब्लिक डे ईव पे ही जब बाकी सारे अवार्ड्स भी अनाउंस किए जा रहे थे, इनको भी अनाउंस किया गया। सो, ये दिए जाते हैं अगर आपने कोई भी ऐसी एक्ट की है जिसमें इंसानों की जान बचाई हो। आप सिविलियन हो, नॉर्मल इंसान हो, आप किसी फोर्स में नहीं हो, आप नॉर्मल इंसान हो और किसी की जान बचाने के लिए आपने कुछ उत्कृष्ट कदम उठा लिए हैं, तो आप इसके लिए एलिजिबल हो जाते हो। जीवन रक्षा पदक नाम से समझ में आ रहा है, किसी ना किसी की जीवन की रक्षा की हो आपने। तो ये तीन कैटेगरी के अंदर दिए जाते हैं। सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक तीन लोगों को, इन थर्टी वन में से तीन लोगों को सर्वोच्च सर्वोत्तम दिए गए, फिर उत्तम सेवन को और जीवन रक्षा पदक ट्वेंटी वन पर्सन को दिए गए। इनमें से तीन लोगों को पॉस्थ्यूमसली यानी मरणोपरांत दिया जाएगा। गॉट इट? चलते हैं आगे। अगली न्यूज आ रही है वीर गाथा प्रोजेक्ट 3.0। आप में से कुछ बच्चे बोलेंगे मैम ओ नहीं है, जीरो है। ओ भी होता है, जीरो भी होता है, जैसे भी लेना है ले लो। सो वीर गाथा प्रोजेक्ट 3.0 क्या होता है ये वीर गाथा? किसकी वीर गाथा? सो, जो भी हमारे ब्रेव लोग रहे हैं, सोल्जर्स रहे हैं, और या फिर जो भी लोग जिन्होंने कंट्रीब्यूट किया है नेशन बिल्डिंग में, उनकी गाथाएं बच्चों तक पहुंचाने के लिए स्कूल से रिलेटेड ये प्रोजेक्ट है। उनको बताई जाती हैं ब्रेवरी की कहानियां, और फिर कॉम्पिटिशन्स वगैरह होते हैं, ऐसे हो गया, पेंटिंग हो गया, डिबेट्स हो गए। आपको अपने अपने कोई हीरो, ब्रेव हीरो पिक करने और उनके बारे में कुछ ना कुछ बनाना है, फिर विनर्स चूज किए जाते हैं, उनको अवार्ड दिया जाता है। समझ में आ गई बात? अब कौन सी मिनिस्ट्री करवाती है, कितनों को अवार्ड दिया गया, थोड़ा देख लेते हैं। तो super hundred winners of project Veer Gatha three point zero. Main तो आपको ये पता होना चाहिए प्रोजेक्ट वीर गाथा किस चीज़ से रिलेटेड है, कौन सी मिनिस्ट्री करवाती है, एटसेट्रा। तो बेसिक कॉन्सेप्ट इसका ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Ministry of defence and ministry of education ने ये प्रोजेक्ट लॉन्च किया था। 3.0 वाला तो 2023 जुलाई 13 को लॉन्च किया गया था, अदरवाइज इसको 2021 के अंदर लॉन्च किया जा चुका है। ये थर्ड एडिशन है ना, इसको बाद में लॉन्च किया गया। इसका मेन एम क्या है कि जो भी हमारे गैलेंट्री अवार्ड विनर्स हैं, पर्टिकुलरली ब्रेव हार्ट्स की हम बात करें तो जिन्होंने कोई ना कोई शौर्य पदक जीता हो, तो उनकी स्टोरी स्टूडेंट्स तक पहुंचाएं, फिर वो लोग एक्टिविटीज़ वगैरह में पार्टिसिपेट करते हैं।
और सुपर हंड्रेड विनर्स को ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी 2024 को ही फेलिसिटेट किया गया। डिफेंस मिनिस्टर हमारे जो राजनाथ सिंह जी हैं और एजुकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान जो हैं, उन लोगों ने मिलकर नई दिल्ली में फेलिसिटेट किया, बच्चों को मेडल्स वगैरह दिए और मेडल के साथ साथ कैश प्राइज गया, दस हज़ार रुपये का सर्टिफिकेट गया। तो समझ में आ गया प्रोजेक्ट वीर गाथा। वीर गाथा हमारे गैलेंट्री अवार्ड विनर्स के बच्चों को बताओ, वो फिर कॉम्पिटिशन्स में पार्टिसिपेट करेंगे, फिर खुद के लिए भी पदक जीतेंगे, राइट। दोनों मिनिस्ट्रीज याद रखिएगा। आगे हम चलते हैं पीएम यशस्वी स्कॉलरशिप। पीएम यशस्वी स्कॉलरशिप सालों से दी जा रही है, राइट, लेकिन वापस न्यूज़ में आई क्योंकि न्यूज़ आती है कि भाई इतने इतने जो राशि है वो स्कॉलरशिप के लिए दी गई है, तो न्यूज़ में आई है तो हमको पढ़नी पड़ेगी। ओके, पढ़ लेते हैं आज। सो पीएम यशस्वी ये एक्रोनिम है, यानी एब्रीविएटेड शॉर्ट फॉर्म है, इसका एक्सपैंडेड वर्जन पता होना चाहिए क्या है। PM young achievers scholarship award scheme for a vibrant India. PM young achievers यानी कि स्कूल के बच्चों से रिलेटेड है, नाइन्थ और इलेवेंथ वाले बच्चों को पर्टिकुलरली टारगेट करती हुई होती है, प्री मैट्रिकुलेशन, पोस्ट मैट्रिकुलेशन। तो ऐसे परिवार के बच्चे, ऐसे परिवार जो कि ओबीसी को बिलोंग करते हों यानी अदर बैकवर्ड कास्ट को, क्लास को, ईबीसी को यानी इकोनॉमिकली बैकवर्ड को, एंड डीएनटी यानी डी नोटिफाइड ट्राइब्स जो होती हैं, नोमैडिक ट्राइब्स जो होती हैं, इन कम्युनिटीज़ या जो सेक्शन ऑफ सोसाइटीज़ हैं, इनके परिवार जिनकी एनुअल इनकम ढाई लाख रुपए से कम हो, सालाना आय जो है पूरे परिवार की ढाई लाख रुपए से कम हो, और वो बच्चे पढ़ने में बहुत अच्छे हों, अटेंडेंस बहुत अच्छी हो, 75% मिनिमम अटेंडेंस हो, पढ़ने में बहुत अच्छे हो, टेस्ट लिया जाता है इसके लिए बाकायदा, तो उनको नाइन्थ और इलेवेंथ में स्कॉलरशिप दी जाती है ताकि वो हायर, अगर उनको इलेवेंथ ट्वेल्थ अच्छे स्कूल से करनी हो तो स्कॉलरशिप से पढ़ सकते हैं। उसके बाद कॉलेज में अगर अच्छे कॉलेजेस में स्कॉलरशिप से दाखिला मिल जाता है, हॉस्टल फैसिलिटीज़ मिल जाती हैं, ये सब कुछ पीएम यशस्वी के तहत होता है। आई बात समझ में? चलिए, सो न्यूज़ क्या रही, क्यों हम पढ़ रहे हैं इसको वापस से? क्योंकि न्यूज़ आई कि 32.44 करोड़ रुपीस रिलीज किए गए हैं प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप के लिए एंड 387.27 रिलीज किए गए हैं पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के लिए स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी को अंडर पीएम यशस्वी स्कीम। तो ये इतना याद रखने की जरूरत नहीं है, मेन बातें हमको याद रखनी है, आगे और देखेंगे। तो मेन कंपोनेंट्स इस स्कीम के क्या हैं पीएम यशस्वी के? देखो, प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप दी जाती है इन तीनों सेक्शंस को, पोस्ट मैट्रिक यानी टेंथ के बाद वाली इलेवेंथ क्लास के अंदर भी दी जाएगी, टॉप क्लास स्कूल एजुकेशन जो बच्चे चाहें अच्छे और स्कूल्स में, प्राइवेट स्कूल्स में पढ़ना तो उनके लिए भी है, top class college education college में भी, और construction of hostels for OBC boys and girls, hostels वगैरह भी बनवाए जाते हैं, फिर उनको वहाँ रहने के लिए भी स्कॉलरशिप्स वगैरह दी जाती हैं। कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर में आता है पीएम यशस्वी स्कीम? कौन सी मिनिस्ट्री की है? Ministry of social justice and empowerment की है। I was telling you बहुत पुरानी स्कीम है क्योंकि ये 1998-99 में ही लॉन्च की गई थी, लेकिन तब ओबीसीज के लिए सिर्फ लॉन्च की गई थी। फिर 2014-15 के अंदर इसमें ईबीसीज और डीएनटीज को भी ऐड कर दिया गया, इकोनॉमिकल बैकवर्ड क्लासेस और जो डीनोटिफाइड नोमैडिक ट्राइब्स हैं उनको शामिल कर लिया गया। समझ में आ गई जी? कोई समस्या परेशानी? I don't think so होगी। आगे बढ़ेंगे।
अगली खबर आ रही है कि एफ ए ओ यानी फूड एंड एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन जो यूनाइटेड नेशंस के अंडर में आती है, उसने लॉन्च किया है investment forum for advancing climate resilient agri food system in India. मतलब समझना पड़ेगा। सो इन्वेस्टमेंट फोरम एक ऐसा फोरम जहां पे आके सब इन्वेस्टमेंट करेंगे, ठीक है। फॉर एडवांसिंग, किस चीज को बढ़ाने के लिए, बढ़ावा देने के लिए, climate resilient agri food system. Climate resilient यानी क्लाइमेट की छोटी छोटी चेंजेस से वो एग्रीकल्चर जो है सफ़र ना करे, और कर रहा है तो जो उससे जुड़े हुए छोटे छोटे किसान हैं उनके जीवन पे बहुत बड़ा असर ना आए। तो एक ऐसा सिस्टम क्रिएट करना जिसमें किसानों को सपोर्ट मिले, एग्री सिस्टम जो हमारा पूरा है, पैदावार किस किस्म की करनी है, अगर एकदम से, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा क्लाइमेट डिपेंडेंट है ना, मानसून डिपेंडेंट एग्रीकेरियन इकोनॉमी है हमारी, तो अगर किसी टाइम मौसम से रिलेटेड एकदम फसल खराब हो जाए तो किसानों को किस तरह से सहायता पहुंचानी है, हमारा सप्लाई चेन मैनेजमेंट कैसा होना चाहिए, तो ये सारे सिस्टम्स बनाने के लिए एक फोरम तैयार करने के लिए एफ ए ओ ने पहल की है। और इसके साथ में और कौन-कौन आ रहे हैं, जॉइंट इनिशिएटिव है ये, एफ ए ओ तो है ही, नीति आयोग है, ministry of agriculture and farmers welfare है, राइट। मेन एम क्या है, ऐसा इन्वेस्टमेंट और पार्टनरशिप से डेवलप की जाए government, private sectors, farmers organisation और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के बीच में, ताकि क्लाइमेट रेजिलिएंट बन सके हमारा पूरा एग्रीकल्चरल सिस्टम या सेक्टर। ओके, और क्लाइमेट रेजिलिएंट का मतलब मैं आपको समझा चुकी हूँ। अब ये पोस्टर देखो, इससे और क्लैरिटी मिल जाएगी। So food and agricultural organisation है, नीति आयोग है, ministry of agriculture and farmers welfare है। बताओगे, चलो यहाँ के यूनियन मिनिस्टर बताओ, लिखते रहा करो बीच बीच में, थोड़े जगह रहोगे, क्योंकि बारह बजे का टाइम है ना, दिन का टाइम है, नींद आना थोड़ा सा लाजमी है, सुबह तो बहुत अलर्ट रहते हैं हम। So ministry of agriculture and farmers welfare is led by, कौन लीड कर रहे हैं, यूनियन मिनिस्टर का नाम जल्दी से लिखेंगे। देखिए क्लाइमेट रेजिलिएंट एग्रीकल्चर में एक्सपीरियंसेस वगैरह, डिजिटल सोल्यूशंस हों ताकि जो बायर सेलर एक साथ कनेक्ट हो सके, इन्वेस्टमेंट ऑप्शन, स्कीम्स, सारी चीज़ें मिल सके। उसके अलावा फिनेंसिंग एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट है, वैल्यू चेन्स, सप्लाई चेन वगैरह बन सके, प्रोडक्शन प्रैक्टिसेस एंड इनपुट्स, क्या क्या तरीके से हम प्रोडक्शन करें सो that वो इन्हांस हो सके, और जेंडर एंड सोशल इंक्लूजन भी, ताकि समाज के मेल फीमेल पार्टिसिपेशन हो, बाकी सारे हों वो पार्टिसिपेट कर सके। सो मोटे मोटे तौर पे ये आपको ध्यान रखना है, एक एक पॉइंट याद करने मत बैठ जाइएगा, समझाने के एंगल से पोस्टर्स देख लिया कीजिए, थोड़ा कॉन्सेप्ट और पक्का हो जाएगा। चलिए अगले पॉइंट पे चलते हैं। India's India second worst country in WADA's ten year global study. वाडा क्या है? वाडा ये है world anti doping agency. So world anti doping agency की एक स्टडी सामने आई है और उसके हिसाब से ये 10 सालों की स्टडी है, ग्लोबल स्टडी की गई, वाडा ने की, और उसके हिसाब से जो सेक-, सबसे सेकेंड वर्स्ट कंट्री है जहाँ पे टीनेज जो है और वो डोपिंग के केसेस में पाई जाती है वो इंडिया है। यहाँ पे हमारे छोटे जो बच्चे हैं 18 इयर्स माइनर्स जिनको हम कहेंगे, 18 इयर्स से कम वाले जो खिलाड़ी हैं उनके अंदर डोपिंग केसेस बहुत ज़्यादा देखे जाते हैं। Got it? चलिए अभी डोपिंग क्या होता है बताऊंगी जिन बच्चों को नहीं पता। So study of positive doping cases, इसमें ऐसे कुछ, अ, हार्मोन्स वगैरह लिए जाते हैं जिनसे आपकी एथलेटिक एबिलिटीज़ बढ़ जाती हैं, राइट? और वो बिल्कुल, अ, मना किए हुए होते हैं, those are निषेध वाली कैटेगरी होती है ना, that you are not suppose to take them, वो लीगल नहीं होते हैं because आप अपनी कैपेसिटीज़ अननेचुरल तरीके से बढ़ा रहे हो, ठीक है। तो ऐसे कुछ हार्मोन्स इंजेक्ट करना बॉडी में, कुछ ऐसे केमिकल्स इंजेक्ट करना जिनकी वजह से आपकी, अ, कॉम्पिटेंसीज बढ़ जाएं एज एन एथलीट, उसको डोपिंग कहा जाता है। और, अ, पॉजिटिव डोपिंग अगर पाई जाती है तो आपको खेल से निकाल दिया जाता है, you are not eligible to take part in that particular sport. So ऐसे पॉजिटिव डोपिंग केसेस माइनर्स में, किन की बात की जा रही है? माइनर्स की बात की जा रही है, हमारे मेन खिलाड़ियों की बात नहीं की जा रही है जो ए वन ए क्लास के खिलाड़ी होते हैं। तो वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी ने एक स्टडी की और उसके अंदर पाया गया कि रशिया में सबसे ज़्यादा डोपिंग केसेस माइनर्स में देखे जाते हैं, सेकंड नंबर पे इंडिया में और थर्ड नंबर पे चाइना में। और खिलाड़ियों में भी सबसे ज़्यादा डोपिंग केसेस इन माइनर्स में कौन से स्ट्रीम में? अक्वेटिक्स, स्विमिंग वगैरह जो होते हैं, और एथलेटिक्स फील्ड के अंदर देखे जाते हैं, राइट। ये जो, अ, ग्लोबल स्टडी रिवील की गई है वाडा के द्वारा, वो किस पे बेस्ड है? वो ऑपरेशन रिफ्यूज चलाया गया था वाडा के द्वारा और उस ऑपरेशन रिफ्यूज के थ्रू ये फाइंडिंग सामने आई हैं। अब ऑपरेशन रिफ्यूज क्या होता है, ठीक है। बहुत सारे ऐसे अनोनिमस केसेस रिपोर्ट किए जाते थे वाडा को कि भाई सो एंड सो पर्सन ने डोपिंग किया है, सो एंड सो पर्सन ने डोपिंग किया है। तो फिर उन्होंने एक ऑपरेशन रिफ्यूज चालू किया कि कितने माइनर्स इसमें जुड़े हुए हैं, क्यों, कहाँ पे लैक आता है, सिस्टम कहाँ पे ठीक से वर्क नहीं करते, और जो बच्चे डोपिंग कर लेते हैं और उसकी वजह से इनको निकाल दिया जाता है स्पोर्ट्स से, उनका तो करियर एक तरह से अटक गया, तो वो किस तरह के टेंशन और डिप्रेशन वगैरह से गुजरते हैं, ताकि इनको कैसा सपोर्ट सिस्टम दिया जा सके, ना सिर्फ फाइंड आउट करना प्रॉब्लम पर उसका सोल्यूशन भी प्रोवाइड करना। इसके लिए पूरा ऑपरेशन रिफ्यूज चलाया गया था वाडा के द्वारा और उसी की रिपोर्ट के हिसाब से हमारा नंबर सामने आया है। गॉट it? समझ में आ गई बात पूरी? ओके, सो यही ऑपरेशन रिफ्यूज मैंने आपको समझा दिया कि डोपिंग एक्टिविटीज जो माइनर्स कर रहे हैं गवर्नमेंट की तरफ से या गवर्नेंस की तरफ से, जो भी पूरा सिस्टम है स्पोर्ट्स का, उसकी तरफ से क्या कमियां आ रही हैं, क्या स्ट्रैटेजीज हो सकती हैं और क्या-क्या इश्यूज डोपिंग वाले माइनर्स फेस करते हैं, इन सबके लिए ऑपरेशन रिफ्यूज चलाया गया और इसको वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी ने ही चलाया। Now what is World Anti Doping Agency? It is a foundation of International Olympic Committee only. और ये जो है कहाँ हेडक्वार्टर्ड है? कनाडा के अंदर हेडक्वार्टर्ड है, राइट। चलिए, इसके प्रेसिडेंट कौन है? विटोल्ड बांका।
अगली खबर, फितूर। तेरा फितूर मुझ पे चढ़ गया रे वाला फितूर नहीं है, ये जो फितूर है this is related to tourism. So ministry of tourism जो है हमारी, उसने पार्टिसिपेट किया ग्लोबल ट्रैवल एग्जीबिशन में, जिसका नाम फितूर है। हाँ, और ये कहाँ हुई, ये फितूर कहाँ चढ़ा भाई? मैड्रिड स्पेन के अंदर चढ़ा। So global travel exhibition, global यानी काफ़ी सारी कंट्रीज पार्टिसिपेट करेंगी, ट्रैवल एग्जीबिशन है, हर एक देश आएगा अपने यहाँ के ट्रैवल टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए। ओके, सो उसके लिए फितूर ऑर्गेनाइज किया गया मैड्रिड स्पेन में। फितूर है तो मैड लोगों को ही चढ़ता होगा, मैड्रिड स्पेन में आ गया। ये 24 से 28 ऑफ जनवरी चलेगा और इसमें इंडियन पेविलियन भी सेटअप किया गया, जिसको इनॉग्रेट किसने किया? जो इंडियन पेविलियन है उसको दिनेश के पटनायक जी ने इनॉग्रेट किया, जो कि एम्बेसडर हैं इंडिया के इन स्पेन। फाइन। Then ये जो फितूर है बहुत इंटरनेशनली अक्लेम्ड एग्जीबिशन माना जाता है और लार्जेस्ट एग्जीबिशन है लैटिन अमेरिका का when it comes to tourism and travel. Got it? Latin America क्या होता है भाई? नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका तो सुना है, लैटिन अमेरिका क्या है? तो सेंट्रल अमेरिका और साउथ अमेरिका को जोड़ करके लैटिन अमेरिका कहा जाता है। अगली news, NATO's biggest military drill. Cold war के बाद नेटो ने इतनी बड़ी मिलिट्री ड्रिल आज तक शुरू नहीं की थी जो अब शुरू कर दी है। तो नेटो के जितने मेंबर्स हैं, 31 मेंबर्स तो हैं ही, और हाल ही में स्वीडन जो कल हमने पढ़ा था, तो स्वीडन भी साथ में पार्टिसिपेट कर रहा है और नेटो की बहुत बड़ी मिलिट्री ड्रिल काफ़ी सालों में हो रही है। उसका नाम क्या है? उसका नाम है स्टेडफास्ट डिफेंडर 2024। स्टेडफास्ट, स्टेडफास्ट यानी वो बोलते हैं ना, कमर की पेटी बांध लो, कुर्सी की सीट बांध लो, पेटी बांध लो, something like that. So just gear up. So Steadfast Defender 2024, NATO's largest military exercise since Cold War time. और लास्ट जो एक्सरसाइज की थी ना नेटो ने बहुत बड़ी, वो 1988 में रेफोजर एक्सरसाइज कंडक्ट की गई थी। इस बार की एक्सरसाइज के अंदर 90,000 पर्सनल पार्टिसिपेट करेंगे, 31 तो नेटो अलाइज हो गए और एक हमारा स्वीडन भी हो गया, जिसको हाल ही में कौन से देश ने दिया है? कौन से देश ने? टर्की ने अपना अप्रूवल दे दिया कि भैया हो जाओ नेटो का मेंबर। लेकिन अभी किसका अप्रूवल बचा हुआ है? हंगरी का बचा हुआ है। So across North Atlantic and Europe ये एक्सरसाइज कंडक्ट की जाएगी और मेन एम क्या है कि नेटो की जो डिफेंस स्ट्रैटेजी इन्होंने नई बनाई है उसको एक बार टेस्ट करेंगे, ये जो भी इन्होंने न्यू डिफेंस प्लान्स बनाए हैं। और ये कब तक चलेगी? ये जून तक चलेगी, ऑलमोस्ट छः महीने तक ये एक्सरसाइज कंडक्ट होगी। Got it? चलिए, क्यों होगी? ऑब्वियसली बात है, रशिया के अगेंस्ट ही चल रहा है सब कुछ। सो रशिया ने यूक्रेन के ऊपर धावा बोल दिया है, अभी तक का बहुत बड़ा वॉर इसको कहा जा रहा है आफ्टर वर्ल्ड वॉर टू, और उसी के चलते पूरी स्ट्रैटेजीज बनी थी और उसी को एग्जिबिट करने के लिए, प्लान करने के लिए कि अगर ज़रूरत पड़े तो अमेरिका से फटाफट कितनी जल्दी आप यूरोप आकर के हेल्प भेज पाओगे, ऑल ऑफ दिस. तो ये सारे मनोवर्स वगैरह प्रैक्टिस किए जाएंगे। इंडिया की तरफ वापस आते हैं। Indian Navy to set up its second VLF communication transmission station in Vikarabad, Telangana. अब ये बोला जा रहा है कि इंडियन नेवी अपना second VLF communication transmission station setup करेगा तेलंगाना के अंदर। ये तो ठीक है, वीएलएफ क्या है? तो वीएलएफ जानने के लिए आ जाइए यहाँ पे। So VLF is very low frequency communication.
बहुत लो फ्रीक्वेंसीज में जो कम्युनिकेशन की जाती है उसको पकड़ने के लिए, भेजने के लिए आपको स्टेशंस की ज़रूरत पड़ती है और उसके लिए एक सेकंड स्टेशन जो है वो तेलंगाना के अंदर सेटअप किया जाएगा। न्यूज़ वापस देख लेते हैं। India second VLF communication station to come up in Telangana, और तेलंगाना में भी विकाराबाद डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये आएगा, राइट। न्यू स्टेशन एक्सपेक्टेड है कि 2027 तक कंप्लीट हो जाएगा। और ये वेरी लो फ्रीक्वेंसी कम्युनिकेशन किसके साथ आप करते हो? जो भी आपकी शिप्स शिप्स वगैरह होती हैं, नॉर्मल लेवल की कम्युनिकेशन नहीं होती है। सो सबमरीन्स हो गई, शिप्स हो गई, इनके साथ कम्युनिकेशन के लिए ये स्टेशन यूज में लिए जाते हैं। हमने बोला सेकंड स्टेशन आएगा, तो पहला वाला कहाँ पर है? First station INS Kattabomman radar station है जो कि तमिलनाडु की त्रिनुलवेली त्रिनुलवेली डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। मेरा प्रोनाउंसिएशन इसका नहीं ठीक बैठेगा, तो अगर तमिल से कोई बच्चा देख रहा होगा please do write down the comments के अंदर इसका प्रोनाउंस कैसे करें। तिरुनेलवेली डिस्ट्रिक्ट तमिलनाडु के अंदर। सो फर्स्ट जो है आईएनएस कोट्टाबोमन स्टेशन है, रडार स्टेशन, ये 1990 से चल रहा है। आगे बढ़ेंगे। Next news is Bharat GPT. Bharat का अपना जीपीटी हो गया है लॉन्च, जनरेटिव एआई जीपीटी है ये। अब क्या होती है सारी टर्म्स ये आपको समझना होगा मेरे साथ में। So Bharat GPT India's own generative AI. Generative AI क्या होता है? एक तरह से ये आपको आंसर्स बना बना के भी दे सकता है, यानी चार इंफॉर्मेशन इसके पास है, इन सबको जोड़ के पांचवी इंफॉर्मेशन ये खुद आपको दे सकता है। जनरेट कर लेता है ये इंफॉर्मेशन टेक्स्ट के फॉर्म में, पिक्चर्स के फॉर्म में, वीडियोस के फॉर्म में, उसको कहते हैं जनरेटिव एआई। Got it? जो इसमें इनपुट किया गया है उनके मिक्स एंड मैच कॉम्बिनेशन से इंफॉर्मेशन और जनरेट कर सकता है। तो भारत जीपीटी इंडिया का पहला जनरेटिव एआई है और large language model, generative AI large language model. Large language यानी ऐसा नहीं सिर्फ इंग्लिश में काम करेगा या हिंदी में काम करेगा, नहीं, 14 languages if we come to speech and 22 languages if we come to text. आप टेक्स्ट में काम करो इसके ऊपर तो 22 भाषाओं के अंदर ये काम कर लेगा। स्पीच इनपुट देना चाहो तो 14 से भी ज़्यादा भाषाओं के अंदर ये आपके इनपुट्स ले लेगा, ये इनपुट दे देगा, राइट। इसीलिए इसको लार्ज लैंग्वेज मॉडल कहा गया है और इंडिया को सूट करते हुए बनाया गया। इसका जो भी डेटा है वो इंडिया में ही रहेगा, इंडिया के बाहर नहीं जाएगा, राइट। इसको डेवलप किसने किया है भाई? सो कोरोवर डॉट ए आई ने इसको डेवलप किया है। कॉन्वर्सेशनल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्टार्टअप है ये, कॉन्वर्सेशन से रिलेटेड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की चीज़ें बनाता है। टेक्नोलॉजी पार्टनर कौन है, यानी ऑनलाइन इसके जो भी ऑपरेशंस वगैरह हैं वो कौन देखेगा? गूगल क्लाउड देखेगा। जब आप इसको यूज़ कर रहे होगे इंटरनेट के थ्रू तो गूगल क्लाउड है जो कि टेक्नोलॉजी पार्टनर की तरह या सपोर्ट की तरह काम करेगा। ये मैंने आपको बता दिया कितनी लैंग्वेजेस में। अच्छा, आप इतनी लैंग्वेजेस में काम कर रहा है तो आपने पढ़ा होगा, हमने पहले पढ़ा था भाषिनी के बारे में। इसने पार्टनर किया है भाषिनी, जो कि एक नेशनल लैंग्वेज ट्रांसलेशन मिशन है इंडिया का, मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी के अंडर में आता है। उसका भी यही काम है, लैंग्वेजेस को, हमारी जो भी 22 शेड्यूल लैंग्वेजेस हैं उनको आपस में एक दूसरे में ट्रांसलेट करना। तो इसके साथ कोलैब करके हमने 22 टेक्स्ट लैंग्वेजेस की मोडालिटी रखी है। ओके ना, भारत जीपीटी हमारी करंट गवर्नमेंट का एक विजन है, उसके हिसाब से बनाया गया है। Make AI in India, make AI work for India. India में ही बनाइए, इंडिया के ही काम में आए, हमारा डेटा भी बाहर नहीं जाना चाहिए। सो डेटा रिमेन्स और इंडियन यूजर्स के लिए फाइन ट्यून्ड है ये जनरेटिव एआई। ठीक है, न्यू कंटेंट बना सकता है, ये मैंने आपको बता दिया। आगे बढ़ेंगे और उससे पहले ये जानेंगे कि भाई अभी तक अगर आपने जनरल अवेयरनेस कोर्स चेकआउट नहीं किया है और स्ट्रगल कर रहे हो अपनी history, geography, polity, economy, science, static GK की तैयारी के साथ, मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश अच्छे से कर लेते हो, जीके के अंदर अटक जाते हो, तो ये एक कोर्स है SSC के 2024 के सारे एग्जाम्स को टारगेटेड। इसको आप लेना चाहें तो ले लीजिएगा। इसके बाद आपको सी जी ए और कहीं से तैयार करने की जरूरत नहीं, करंट अफेयर प्लेटफॉर्म से तैयार कर लो, यूट्यूब से। जीए के लिए आप ये ले सकते हो। इसमें स्टैटिक जीके मैंने डील किया है, इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स भी मिल जाएंगे, पूरा कोर्स भी मिल जाएगा। PARCHAM ऐप पे है, इंट्रोडक्टरी वीडियो है, फ्री क्लासेस हैं, शेड्यूल है, और नहीं तो हेल्पलाइन नंबर है, वहां से ज़्यादा जानकारी ले लीजिएगा। ठीक है, रिपब्लिक डे सेल का यूज़ कर लीजिए, आज अच्छे खासे डिस्काउंट मिल जाएंगे, फिर बाद में कल मत बोलेगा मैम वो डिस्काउंट चला गया। Just telling you in case you have to buy, today is a good day. ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे, स्पोर्ट्स सेक्शन की तरफ मूव करते हैं फटाफट फटाफट, काफी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, देखते हैं। आर प्रज्ञानंदा वापस आ गए न्यूज़ में। Are Praggnanandhaa is in news. ये अभी इंडिया के नंबर वन चेस खिलाड़ी बने ही थे, विश्वनाथन आनंद जी को पीछे छोड़ के करंट रैंकिंग में। तो R Praggnanandhaa has become the only player in recent times in the world to have beaten both world champions in open and women's category. Open championship के अंदर तो इन्होंने हराया ही था डिंग लिरेन ऑफ चाइना को, राइट। अब विमेन कैटेगरी के अंदर भी जो टॉप सीडेड प्लेयर हैं विमेन कैटेगरी की, वो भी चाइना से हैं, वेनजुन जू, उनको भी हरा दिया है। और दोनों टॉप खिलाड़ियों को हराने वाले ये दुनिया में पहले रिसेंट टाइम के व्यक्ति बन जाते हैं, आर प्रज्ञानंदा भारत से। ठीक है, सो ग्रैंड मास्टर आर प्रज्ञानंदा, इन्होंने रेनिंग यानी जो बिल्कुल ऊपर डटे हुए हैं टॉप पोजीशन पे, and four time women world champion Wenjun Ju from China, इनको ninth round of Tata Steel Masters में हराया। टाटा स्टील मास्टर्स चल रहा है टेनिस चेस का टूर्नामेंट, ओके, और उसके अंदर इनकी जो भिड़ंत थी वो वेंजुन जू से हुई और इन्होंने उनको हरा दिया। और कुछ टाइम पहले सेम टूर्नामेंट में इन्होंने डिंग लिरेन ऑफ चाइना को भी हराया था, जो कि मेंस में टॉप सीडेड खिलाड़ी हैं, वर्ल्ड नंबर वन है। ठीक है, अब Tata chess steel chess tournament देख लीजिए, हर साल ये चेस टूर्नामेंट होता है और जनवरी में ही होता है। इस बार ये 12 से 28 जनवरी होगा नेदरलैंड्स के अंदर ये चल रहा है, राइट। और ये सिंगल राउंड रॉबिन टूर्नामेंट होता है, यानी कि 14 खिलाड़ी इसमें पार्टिसिपेट करते हैं मास्टर्स वाले में। ठीक है, मास्टर्स जो टूर्नामेंट है ना, इसका टाटा स्टील चेस टूर्नामेंट का मास्टर्स राउंड जो होता है उसमें 14 खिलाड़ी पार्टिसिपेट करते हैं, सब एक दूसरे से एक एक बार भिड़ते हैं, यानी एक एक बार कम्पीट करते हैं, और उसमें इन्होंने दोनों मेन और विमेन को हरा दिया। इसमें दोनों पार्टिसिपेट करते हैं क्योंकि। चलिए आगे बढ़ेंगे, अगली न्यूज़ देखते हैं। हमारी मैरी कॉम जी हो रही हैं रिटायर, राइट? हो नहीं रही हैं, होना पड़ रहा है बिकॉज रूल्स ही इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन के कुछ ऐसे हैं कि 40 इयर्स के बाद आप कंटिन्यू नहीं कर सकते हो। जो भी टॉप इंटरनेशनल मैचेस होते हैं, यानी कि जो एकदम सब क्या बोलेंगे हम उनको, एलीट मैचेस बोल दीजिए, या फिर जो मेन स्ट्रीम मैचेस होते हैं उनमें आप नहीं खेल सकते। आप अपने लेवल पे छोटे छोटे मैचेस खेल सकते हो अपने कंट्री के अंदर ही, अगर आपको खेलने, मेन स्ट्रीम मैचेस आप नहीं खेल सकते हो। So star Indian boxer Mary Kom announces retirement and while her retirement speech she said I still want to play but I can not. So कितनी बार वर्ल्ड चैंपियन रह चुकी हैं? देखो न्यूज़ तो इतनी सी है कि इन्होंने रिटायरमेंट अनाउंस कर दिया, लेकिन इसके बाद अब आपको मैरी कॉम जी के बारे में सब पता होना चाहिए, क्या क्या जीता, कौन कौन से अवार्ड मिले, कहाँ जन्म हुआ, राइट? क्योंकि इंडिया के लिए बॉक्सिंग का बड़ा सितारा और पहला सितारा बन करके ये उभरी थी। सो 6 टाइम वर्ल्ड चैंपियन रह चुकी हैं। कितनी बार? 6 बार वर्ल्ड चैंपियन रह चुकी हैं और 2012 में पहला ओलंपिक मेडल विमेन बॉक्सिंग के अंदर भारत के लिए लेकर के आई थी, ब्रॉन्ज मेडल था, राइट? पूरा नाम है मांगे चुंग चुंगेजांग मैरी कॉम, मूवी बनी थी ना इनके ऊपर, तो उसमें भी ये नाम था चुंगेजांग मैरी कॉम। 24 जनवरी को इन्होंने अपना रिटायरमेंट अनाउंस कर दिया। इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन के रूल्स हैं कि एलीट लेवल ऑफ कॉम्पिटिशन्स के अंदर जो प्रीमियम एलीट लेवल के होते हैं 40 तक ही आप पार्टिसिपेट कर सकते हो, उसके बाद नहीं। अब अचीवमेंट्स देखते हैं। सो, एक तो हमने देख लिया, अच्छा इनका जन्म देख लीजिए, twenty fourth of November 1982 she was born. एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगी, बताइए कौन से स्टेट से एसोसिएटेड हैं ये? MC Mary Kom is associated with which state in India? कहाँ इनका जन्म हुआ था, कौन से स्टेट से बिलोंग करती हैं? सो, uh, पहली फीमेल बॉक्सर बॉक्सिंग हिस्ट्री के अंदर अक्रॉस द वर्ल्ड जिन्होंने 6 वर्ल्ड टाइटल्स जीते हैं, 6 वर्ल्ड चैंपियनशिप्स अपने नाम की हैं, 2002, 5, 6, 8, 10 and the recent one was 2018। Then पहली इंडियन फीमेल बॉक्सर जिन्होंने ब्रॉन्ज मेडल लिया लंदन 2012 ओलंपिक्स के अंदर, गोल्ड मेडल लिया 2014 एशियन गेम्स के अंदर और कॉमनवेल्थ 2018, 2014 में एशियन और 2018 में कॉमनवेल्थ गोल्ड। तो ब्रॉन्ज लाई हैं ओलंपिक में, एशियन में गोल्ड लाई हैं, कॉमनवेल्थ में गोल्ड लेकर के आई हैं और उसके अलावा 6 वर्ल्ड चैंपियनशिप्स इनके नाम हैं। इनके अवार्ड्स की बात करें तो जो खेल की दुनिया का सबसे ऊंचा अवार्ड है, पहले राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड कहा जाता था जब 2009 में इनको मिला था, अब ध्यानचंद, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड इसका नाम कर दिया गया। तो ये देखकर मत बोलिएगा कि मैम राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड अब नाम नहीं है, जब इनको दिया गया था तब इसी नाम से दिया गया था, ठीक है, इसलिए राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड लिखा गया है। फिर पद्मश्री मिला, पद्म भूषण मिला, 2020 में 2020 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। तो ये दो हाईएस्ट ऑनर हो गए। ये सिविलियन हाईएस्ट ऑनर इनके लिए जो दिया गया, वैसे तो कौन सा है, वैसे कौन सा है? भारत रत्न है। लेकिन पद्मा अवार्ड्स की बात करें तो पद्मा अवार्ड्स में सबसे हाईएस्ट ऑनर पद्मा विभूषण होता है, पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण। और अगर हम स्पोर्ट्स की फील्ड में बात करें तो खेल रत्न अवार्ड, जो पहले राजीव गांधी खेल रत्न और अब मेजर ध्यानचंद खेल अवार्ड कहा जाता है। उसी के साथ साथ इनको नॉमिनेट किया गया था to be the member of parliament, particularly Rajya Sabha 2016 से लेकर 2022 तक। She, if I am not mistaken, 2022 ही था, तब तक ये राज्यसभा के मेंबर के तौर पे भी इन्होंने, अ, अटेंड किया है पार्लियामेंट को, right. And she was nominated by Pranab Mukherjee at that time. ठीक है, सो ये फॉर्मर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी रह चुकी हैं। एमसी मैरी कॉम के बारे में सब कुछ हो गया। चलिए अब हम आएंगे आईसीसी अवार्ड्स 2023 हो चुके हैं अनाउंस, 2024 में अनाउंस हुए हैं for the entire year 2023। So ICC के अवार्ड्स देखते हैं किस किस को गए हैं। दो व्यक्ति, नाम चेहरा अच्छे से याद रख लीजिएगा। सबसे पहले हम आते हैं ऑस्ट्रेलिया के पैट कमिंस। ऑस्ट्रेलिया के पैट कमिंस को सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी से सम्मानित किया गया, अनाउंस किया गया। और ये किसको दी जाती है? ICC men's cricketer of the year, categories नहीं, overall cricketer of the year के लिए पैट कमिंस ऑस्ट्रेलिया के, और इनको गई सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी। ठीक है, विमेंस कैटेगरी में हम बात करें तो इंग्लैंड की नैट स्काइवर ब्रंट और इनको रेचल हेहो फ्लिंट अवार्ड, जो भी women player of the year होती है, ICC women's cricketer of the year, not player, cricketer of the year, उनको रेचल हेहो फ्लिंट अवार्ड मिलता है और वो मिला है इंग्लैंड की नैट स्काइवर ब्रंट को। गॉट इट? ये दोनों खिलाड़ी समझ में आ गए, नाम थोड़ा दिमाग में टिकाइएगा प्लीज, इंपॉर्टेंट है, है ना। इंडियन खिलाड़ी तो जानते हो तो फटाफट टिक जाते हैं, लेकिन अगर आप स्पोर्ट फॉलो नहीं करते हो तो थोड़ी डिफिकल्टी आएगी, रिपीट कर लीजिएगा, स्पोर्ट फॉलो करते हो तो हो जाएगा। फिर हम बात करते हैं हमारे अपने प्यारे विराट कोहली जी के बारे में। ICC men's ODI cricketer of the year, one day international, Pat Cummins overall थे, ये वनडे इंटरनेशनल की कैटेगरी में इनको मिला है और सेवेंथ इंडिविजुअल आईसीसी अवार्ड है इनका अब तक का, और ओडीआई में ही फोर्थ बार इनको, अ, वनडे इंटरनेशनल कैटेगरी में बेस्ट प्लेयर का अवार्ड मिला है। इससे पहले 12, 17 और 18 में जीत चुके हैं। अगले इंडियन जिनको आईसीसी अवार्ड मिला है इस साल वो है सूर्य कुमार यादव। सूर्य कुमार यादव को ICC T twenty international player of the year award दिया गया है। विराट कोहली को वनडे इंटरनेशनल, इनको टी ट्वेंटी इंटरनेशनल, और इनका लगातार दूसरे साल ये खिताब है, पिछले साल भी इनको यही खिताब दिया गया था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे और ये सारे अवार्ड्स हैं आईसीसी मेंस में, जो जो भी इंपॉर्टेंट कैटेगरीज है वो यहाँ लिखी हुई है, विमेन में भी देखेंगे और फिर हम, अ, जो अंपायर होता है उसमें भी देखेंगे। ठीक है, so cricketer of the year हमने देख लिया, सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी किसके नाम गई? पैट कमिंस के नाम, जो कि ऑस्ट्रेलिया से हैं। Then one day international cricketer हमारे Virat Kohli ji. Test cricketer of the year, test cricketer Australia के Usman Khawaja, right. Then T twenty हमारे Surya Kumar Yadav. Then emerging cricketer of the year जो अभी इमर्ज हो रहे हैं, सो न्यूजीलैंड के Rachin Ravindra. Coming over to women's category, So cricketer of the year Rachael Heyhoe Flint award, Nat Sciver Brunt England की, ये हमने देख लिया। One day international cricketer Shri Sri Lanka नहीं है, श्रीलंका है, श्रीलंका की Chamari Athapaththu. Okay, then T twenty international cricketer West Indies की हैले मैथ्यूज एंड ऑस्ट्रेलिया की फीबी लिचफील्ड को मिला है emerging cricketer of the year 2023 का खिताब बाय आईसीसी। सबके आगे आईसीसी विमेंस लगा लीजिएगा, राइट। अगला इंपॉर्टेंट आता है अंपायर। सो जो बेस्ट अंपायर होते हैं या ICC umpire of the year होते हैं उनको जाती है डेविड शेपर्ड ट्रॉफी। कौन सी? David Shepherd trophy. Richard Illingworth को ये मिली है और इससे पहले इनको 2019 और 2022 में भी मिल चुकी है, यानी लगातार, लगातार तो नहीं है पर ओवर द इयर्स तीसरी बार इनको ICC umpire of the year का अवार्ड मिला है। गॉट इट जी। ये सारे आईसीसी खिताब हमारे होते हैं पूरे। आगे हम बढ़ेंगे, आईसीसी पढ़ा है तो बीसीसीआई पे भी आ जाओ। बीसीसीआई ने 2019 के बाद अब अपने अवार्ड्स वापस से घोषित किए हैं जो कि पहले एनुअली दिए जाते थे। कौन से अवार्ड हैं? नमन, सेलिब्रेटिंग इंडियन क्रिकेट, नमन ये एम है, तो नमन अवार्ड्स वापस से दिए गए हैं इस बार और इनको board of cricket council for India या बीसीसीआई अवार्ड्स भी देते हैं। बीसीसीआई के सेक्रेटरी हैं जय शाह, जो मैंने कल शायद प्रेसिडेंट बता दिया था, है ना, प्रेसिडेंट बिनी रॉजर हैं। Okay, so BCCI awards January 23 2024 Hyderabad के अंदर किए गए, होस्ट किए गए और ये एनुअल अवार्ड होते हैं वैसे तो, पर इस बार 2019 के बाद अब दिए गए हैं। सबसे इंपॉर्टेंट कैटेगरी देख लीजिएगा, colonel C K Naidu life time achievement award. Life time achievement के लिए तो इतने सालों के इकट्ठे हो गए ना, तो दो लोगों को दिए गए हैं। 1920 के लिए अनाउंस किए गए हैं life time achievement award. Ravi Shastri ji को दिया गया एक, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, दूसरा फारूक इंजीनियर को दिया गया। So colonel C K Naidu life time achievement award, Naman awards या बीसीसीआई अवार्ड्स किसको गया है? रवि शास्त्री एंड फारूक इंजीनियर। बाकी कैटेगरी देखते हैं। Polly Umrigar award best men's cricketer of the year, best men's cricketer. अब अलग अलग साल हैं, सबसे इंपॉर्टेंट रीसेंट वाला ही होगा। थोड़ा सा अगर हम जाएं, अगर एग्जामिनर को पूछना होगा तो पुराने से न पूछ के वो रिसेंट वाला पूछना प्रेफर करेंगे। तो शुभमन गिल जो है, शुभमन गिल को 2022-23 के लिए best men's cricketer of the award year award मिला है। उससे पहले जसप्रीत बुमराह, रविचंद्रन अश्विन, मोहम्मद शमी, इनके नाम भी हैं। Best international cricketer women, women की अगर हम बात करें सो दीप्ति शर्मा को मिला है रिसेंट वाली कैटेगरी 22-23 के लिए, और उससे पहले 19-20 के लिए भी, बीच वाले जो ईयर्स हैं उनके लिए स्मृति मंधाना है। तो दीप्ति शर्मा आप याद रखेंगे, recent most category best women cricketer. Best performance in domestic tournaments कौन सी टीम की रही? मुंबई की रही फॉर द ईयर 19-20। ठीक है, तो चार नाम मुख्य रूप से याद रखिएगा। रवि शास्त्री जी हो गए लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए, उसके बाद शुभमन गिल हो गए मेंस क्रिकेटर के लिए रिसेंट वाला, Deepti Sharma women's cricketer recent, और best domestic tournament team Mumbai. Okay, अच्छा, जो बच्चे बहुत लेट ज्वाइन करते हैं ऑब्वियसली उनको पता नहीं होता कि हमारी जो क्लासेस हैं उनके टाइम हो चुके हैं चेंज। डेली सीए जहां पहले सुबह सात बजे लिया जाता था, for some personal reasons and management issues of my personal life and work life balance because I have a small daughter, so उसके लिए after having a discussion with you people I have decided to start it at twelve noon और कुछ दिनों से ये दिन के बारह बजे आ रही है और बारह बजे मैं लाइव चैट में आपके साथ मौजूद रहती हूँ। जो बच्चे बारह बजे नहीं देख सकते कोई प्रॉब्लम नहीं, आप अपने कन्वीनियंस के हिसाब से कभी भी देख लो। जिनको सुबह देखने की आदत है तो आज मैंने बारह बजे क्लास ली है, आप अगले दिन सुबह देख लीजिएगा पाँच छः सात बजे जब भी है। तो because एक दिन में करंट अफेयर पुरानी नहीं होती, आपका एग्जामिनर भी एक दिन पहले की नहीं पूछेगा, सो डजेंट मैटर, आप एक दिन बाद भी देखोगे तो भी कुछ नुकसान नहीं है, ठीक है। और ये session लेने के बाद साढ़े बारह बजे आपके टेलीग्राम के ऊपर डेली प्रैक्टिस क्विज डल जाती है, वो भी अटेंड कर लिया कीजिए, राइट। आगे बढ़ेंगे, रिविजन क्वेश्चन टाइम। ओके, चलिए जल्दी जल्दी से पूछ लेते हैं आज जो हमने पढ़ा है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस और कुछ प्रीवियस डे के क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करेंगे। चलो पहला क्वेश्चन आ रहा है, get ready. Who is the only player in recent times to have defeated both world chess champions in open and women's categories? तो दोनों वर्ल्ड चैंपियन जो है ओपन कैटेगरी में भी विमेन कैटेगरी में भी, उनको हरा करके हाल ही में कौन से खिलाड़ी हैं जिन्होंने अपना नाम रोशन किया और भारत का भी? हाँ, आंसर क्या हो जाएगा? R Praggnanandhaa, C is the right answer. Next question, in a ten year global study by World Anti Doping Agency यानी कि वाडा, what is India's rank in positive doping cases among minors? Minors जो है अठारह साल से कम उम्र के जो खिलाड़ी हैं उनके डोपिंग पॉजिटिव आने के नंबर के अंदर इंडिया कौन से रैंक पे आता है as per WADA's ten year global study? क्या आंसर होगा? आंसर होगा ए, सेकंड। फर्स्ट नंबर पे रशिया है, थर्ड नंबर पे चाइना है। नेक्स्ट आते हैं, what is the theme of seventy fifth Republic Day celebrated in twenty twenty four? आज के दिन जो रिपब्लिक डे सेलिब्रेट किया जा रहा है उसकी थीम क्या है? क्या होगा आंसर? ट्विन थीम थी, मैंने आपको बताया था। तो साक्षर सशक्त भारत नहीं था, जय हिंद भारत भी नहीं था, विकसित भारत, सी, विकसित भारत एंड भारत लोकतंत्र की मातृका। Who has been awarded ICC T twenty International Player of the Year for twenty twenty three? Category ध्यान से देखिएगा, ICC T twenty International Player of the Year किसको दिया गया है आईसीसी का टी ट्वेंटी इंटरनेशनल? आंसर क्या होगा? सोचो, सूर्य कुमार यादव। विराट कोहली को क्या मिला था? ओडीआई वन डे इंटरनेशनल मिला था। ठीक है, चलिए। Who is the technology partner for Co-Rover AI's Bharat Bharat GPT providing cloud services? So technology partner कौन है भारत जीपीटी के? टेक्नोलॉजी पार्टनर इनमें से कौन है जो हेल्प करेंगे उसको रन करने में? Google Cloud, C is the right answer. Okay, then who among the following is honoured with Colonel C K Naidu lifetime lifetime achievement award in Naman award ceremony twenty twenty four? हाल ही में बीसीसीआई ने जो नमन सेरेमनी की है उसमें Colonel C K Naidu lifetime achievement award इनमें से किसको मिला है? दो व्यक्तियों को मिला था, पर इन ऑप्शंस में से किसको मिला है? राइट आंसर क्या होगा? क्या होगा? रवि शास्त्री होगा। ओके, अब बढ़ते हैं कुछ प्रीवियस डेज के क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर लेते हैं जो हमने इस वीक में सेशंस लिए थे। In 2026 Spanish Grand Prix will be relocated from Barcelona to which city? Barcelona से कौन से शहर में स्पेनिश ग्रैंड प्री मूव करेगा 2026 से लेके अगले 10 सालों के लिए? यानी कि अब बार्सिलोना में नहीं होगा, कहीं और होगा। कहाँ होगा? कहाँ होगा? मैड्रिड के अंदर ये ऑर्गेनाइज किया जाएगा। Who directed the documentary To Kill a Tiger? हमने अभी देखी थी कि documentary To Kill a Tiger nominate की गई है ऑस्कर्स 2024 में। अब आपसे पूछा जा रहा है इसको डायरेक्ट किसने किया है? कि इंडियन रूट्स रखती हुई कोई डायरेक्टर हैं, Nisha Pahuja. Okay, Which African country recently secured WHO certification for malaria free status, becoming third African country to achieve this? तीसरी अफ्रीकन कंट्री, तीसरा अफ्रीकन देश जिसको मलेरिया फ्री घोषित किया गया है WHO द्वारा, उसका नाम क्या है पूछा जा रहा है आपसे। आंसर होगा केबो वर्डे या केप वर्डे। सबसे पहला कंट्री कौन सा था वो भी लिख दो, दोनों कंट्री लिख दो रादर, क्योंकि मैंने पढ़ाए हैं। सो फर्स्ट कंट्री और सेकंड कंट्री जो मलेरिया फ्री हुए, फ्री हुए थे अफ्रीका से, उनका नाम भी जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा। Then where is melanistic tiger safari set to be established in India? India के अंदर बहुत जल्दी मेलानिस्टिक टाइगर सफारी शुरू होने जा रही है। मेलानिस्टिक टाइगर जिसपे काली धारियां बहुत बड़ी बड़ी होती हैं तो वो काला ज्यादा दिखता है, तो वो कहाँ शुरू की जाएगी? ओडिशा में, सिमलीपाल टाइगर रिजर्व के पास में, ओके, उसके अंदर नहीं है। Okay, and this is your question of the day, जिसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में देंगे। आई रियली होप सबको समझ में आ गया होगा। अच्छा लग गया तो थम्स अप दे दीजिएगा, मुझे बता दीजिएगा कमेंट सेक्शन में, या जैसे भी आप चाहें कम्युनिकेट कीजिएगा that yes ma'am we have understood everything, session समझ में आ गया। और कल मिलेंगे सेम टाइम पे 12 बजे, तब तक take very good care of yourself, bye bye.